संगीत पर निबंद, प्रस्तामना, जीवन में खुश और व्यस्त रहने के लिए संगीत सबसे अच्छा तरीका है. इस व्यस्त भीर भाल और ध्रस्त संसार में, जहां हर कोई हर एक समय एक दूसरे को हाने पौचाना चाहता है. ऐसे कठिन समय में संगीत हमें खुश रखता है. और हमारे मस्तिस्क को राहत प्रदान करने में मदद करता है. मैंने अपने वास्तिविक जीवन में स्वयम या मैसूस किया है. कि संगीत वास्तों में हमेशा खुश रखने में सहायता करने वाला एक साधन है. संगीत का इतिहास और उत्भाव संगीत प्राचेनकाल से ही प्रियोग में रहा है. सामवेद संगीत को समर्पित वेद है. इसमें संगीत के गुड़ों और प्रकारों का वर्डन है. भारत मुनिद्वारा रचित पंचम वेद नाट्य शास्त्र भी संगीत का वर्डन है. संगीत अपने विराड रूम में प्राचेनकाल से ही हमारे बीच विद्यमान है. सरस्वती को सुरों की देवी कहा जाता है. संगीत का महत्व संगीत योग की तरह है जो हमें हमेशा खुश रखता है. इसके साथ है यह हमारे शरीर में हार्मोन का संतुलन भी बनाए रखता है. संगीत का हमारे स्वास्तिय पर काफी अच्छा असर होता है. यह हमारे शरीर को स्वस्त तथा हमारे मन को शान्त बनाए रखता है. संगीत हमें खुश रखता है और मस्तिस को रहत पहुचाता है. मैंने भी अपने जीवन में इस पात को कई बार महसूँज किया है. कि संगीत हमें खुश रखने में काफी सहायता प्रदान करता है. निसकर्ष संगीत ध्यान और योग से अधिक है. क्योंकि यह हमारे शरीर और दिमाग दोनों को लाफ पहुचाता है. हम पूरे दिन में कभी भी संगीत सुन सकते हैं. मध्यम आवाज में संगीत सुनना एक बहुत ही अच्छी आदत है. संगीत हमारी आत्मा का भोजन है. यह हमें सुकून देता है. हम सभी को इसके महत्व को समझने की आवश्यक्ता है. पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद. अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिए और दोस्तों में सेर कर दीजिए. और अपने सुझाओं फटाफट कॉमेंट बॉक्स में लिख करके हमें जरूर बता दीजिए. और प्लीज चैनल को सब्क्राइब कर लिजिए और बेल आइकन पे भी जरूर क्लिक कर दीजिए ताके आने वाले सभी वीडियो के अपलोड्स आपको पता चलती रहें. बाइब बाइब